नमस्कार मित्रो आज के इस वडियों में हम आपके लिए ले आए हैं 2022 का जो आपका एक्जाम हुआ था बिग्यान का बहुत ही मित्रो महत्पूर माडल पेपर है इस माडल को पेपर को मित्रो आप देखकर 2023 की आप एक्जाम की पूरी तैयारी कर सकते हैं यहाँ पे आप तीन खंड हैं तो किससे कितना प्रस्नाया है यहां मित्रों निर्देश लेकिे होते हैं निर्देश आपको पढ़ना है खंड का में देख्गे मित्रों यह दिख्या बहु कलपी टाइव की की प्रस्नाफ HARRISирован जो की फोकस्टूरी गनमर के अगर बात करें, यहाँ पर देखें, 220 वोल्ट, 100 वाट के बल्ब से पूछा गया है, और यहाँ मित्रू वही है, यह ठीक, अब यहाँ पर देखें, उत्तल लेंस, उत्तल लेंस से पूछा गया, यह आपको पूरी तयारी करना है, यहाँ पर मित्रू देखें, नुम 2022 में यहां मित्रों प्रकास से आपका नुमेरिकल पूछा गया है यह इसमें कहा एक प्रिज्म के मतलब चित्र बनाई इसके बारे में आप समझाईए विछलन कोन अथ्वाम चाहिए हल करो चाहिए हल करो चार चार नंबर का है आगे देखे विद्धुत मोटर से मित्रों तैयारी करना है विद्धुचुम की गटना से आपको पूरी तैयारी करना है इसके बाद मित्रों आपका खंडख पार्ट भी में खंडखwards में आपका कैम XL आ जाता है प्रोपेनल नित्रों इसंग क्या इस प्रोपेनल क्या है इसमीं आपघात है आँच और अधर दह्यों है ठंडे जल में हाइडोजन गेस जाल मंदलब बनती है किससे के यहहीं साथ ये मित्रो ये प्रोपे नाल ये इंग्लिस में दिया है इसी का ठिक अब यहाँ पर देखिए मित्रो प्लाश्टर आप पिरे इसके बनाने भी दी है ये दो नंबर का है यहाँ से आपको पांच कंपाउंड है च्छा कंपाउंड आप पुरह तैयारी कर लीजिए रेडाक से विक्रिया के बारें पूछा गया है में डिलीव किया और साडिक बारें पूछा गया है तो ये सबाब को तैयारी करना है कारबन के सरवोत मूखी प्रकृति के बारें पूछा गया आप देख पर बहुत ही इंकोर्टेंट है निस्तापन था भरजन में अंतर आपक योपत आना है अब देखिए गम यह आपका आ जाता है जैसे बाइलोजी आ जाता है मनुस में ब्रिक एवं तंत्र का भाग यह है स्वापोसी पोस्वर्ण आलाइंगे जरन का मुकुलन से पूछा गया है पराग कोस के बारे पूछा गया है अब मित्रु यहां पर आप ध्या संच्रण परिवार नियोजन पर संचिप्त आपको टिपड़ी देना है तो चलिए मित्रु इसे साथ साथ हम लोग नेश्ट बूले चिरसाथ मुलकात करेंगे इसका भी आप स्क्रिन सोड़ ले लिजे मेंडल नियम के बारे पूछा गया है पराग कन और ब्रिकान निप्र क्यारी करना है अगर आप चल परना है चल को सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यमाद